नमस्ते मेरा नाम राकेश है और मैं जुमनी के फ्रैंकफर्ट इस शहर में हूँ आज छे दिन के बाद बाहर निकला हूँ और मेरे जैसे कई सारे लोग है जो आज काफी दिनों के बाद बाहर निकले हैं इसका मतलब यह नहीं है कि यह लोग डर पोख है लेकिन जब तक अप प्रोणा भारत का भारत में आ नहीं सकता या पर मैं बहुत यंग हूँ हमारी आ टेंपरेचर बहुत जादा है तो यह सेम गलती की फैल नहीं सकता यह सेम गलती जो है दो हपते पहले इटली ने की थी इस पैन ने की थी और फिर जर्मनी ने की थी क्योंकि इनका काउंट अ शायद 5000 केसिस थे और स्टेश 3 में आज ये पहुंच चुके है 19 तारीक केवल चार दिन में यहां के केसिस जो है 15,000 के आसपस बढ़ चुके हैं तो प्लीज प्लीज ये गलती आफ मत किजिए हमारे देश में घर पे रही हैं घर से बाहर मत निकलिए क्योंकि हमारे देश में अगर ये थाल गया न सुस्टेश अ दो बहुत बहुत जाएगा क्योंकि कर दीज ये ये इनके पास हॉस्पिटिल्स और इ। इनका जितना हो पॉपलीशन हो सॉस्पिटिल्स और वह बहुत जादा है हमारे देश का शॉपलीशन है 1.3 बिलियन हमारिया अगर ये फैल ना तो रोकना मुश्किल हो जाएगा और यार यह लोग जो है ना यह इतने सोशल है नहीं यह जादा मिलते गुलते हैं नहीं फिर भी इनक्या इतने तेजी से फैल रहा है उसके कंपारिटिव में अगर हमारा देश देखा जाए हम लोग इतने जादा मिलते हैं और बहुत सारे बहुत सारे सोशल गादरिंग करते हैं तो अगर ऐसी स्पीड से हम लोग मिलते रहे ना तो बहुत मुश्किल हो जाएगा हमारे देश में और आप यह भी सोच रहे हूं कि मैं तो यंग हूँ और मुझे अगर मेरे में आ भी गया तो मेरी इमिनिटी अच्छी है और भी तो बाहर मत निकलिए बहुत मतलब इससे अच्छा देजबक्ति दिखाने का आपको इससे आसान मौका मिल ही नहीं सकता है और कोई आपको कई हतियार लेके बौर्डर पे जाने नहीं बोल रहा है अपनी घर में बैठना है बस घर में बैठ है रहना है तो यही है कि अपने घर में बैठे रही है बहुत आरी चीज़ है यार टीवी देखों मोबाइल बहुत कुछ है और गवर्मेंट अपनी तरफ से जो कर रही है लेकिन जब तक आप लोग घर में नहीं बैठ होगे यह रुकेगा नहीं और अगर फिर कर्फ्यू वाली सिच्वेशन आने आ गई जैस तो यार हमारे जो है सोल्जर जिनो जिसकी इतने लोग ज्यादा रिस्पेक्ट करते हैं वो तो घर से बाहर रहके सारे त्योहर चोड़के बॉर्डर पे है तो आपको तो कोई बॉर्डर पे जाने नहीं बोल रहा है अपने ही घर में रहने बोल रहा है तो प्लीज अपने भारत में मत कीजिए अपना खयाल रखिए जाहिन